नमस्कार, मैं वर्तिका राय और आप देख रहे हैं news4Nation. शादी हो या प्यार, अगर अपने पसंद का ना हो तो उसे निभाना हो जाता है बहुत मुश्किल। लेकिन जहां लड़की शादियों से परेशान होती थी, उनके निकाह करवाया जाए या वो हिंदू हो या मुस्लिम, लड़कियों का अगर शादी की बात आए तो लड़कियां हमेशा ही नकारती है। लेकिन अब खबर सामने आई है कि अब लड़का ही शादी से नाना करते फिर रहा है। ऐसी ही एक खबर है एक लड़के की जो शादी ना करने के लिए घर से ही बाहर चला जाता है। क्या कुछ है इस लड़के की कहानी, चलिए आपको विस्तार से बताते हैं। शादी की सभी तैयारियां पूरी हो चुकी थी, सब बारात में जाने के लिए तैयार थे, पर दूल्हा शेविंग, बाल कलर और चेहरे का फेशियल कराने के नाम पर घर से निकल गया। जब सुबह से दोपहर हो गई और वह घर नहीं लौटा, सब चिंतित हो गए। उसे फ़ोन किया तो मोबाइल स्विच ऑफ आ रहा था। उत्तर प्रदेश के पीलीभीत से शादी का एक अनोखा मामला सामने आया है। यहाँ एक दूल्हा बारात के दिन ग्रूमिंग के लिए सलून गया था, लेकिन वापस ही नहीं लौटा। उसे खूब फ़ोन किया गया, तलाश भी की गई, पर उसका कुछ अता पता ही नहीं लगा। ऐसे में उसके छोटे भाई को ही दूल्हा बनाकर ले जाया गया। दावा किया जा रहा है कि युवक किसी और से प्यार करता था और इसलिए वह शादी नहीं करना चाहता था। बारात बिलसंडा थाना क्षेत्र के एक गांव से बरेली के फतेहगंज जानी थी। शादी की सभी तैयारियां पूरी हो चुकी थी, सब बारात में जाने के लिए तैयार थे, पर दूल्हा शेविंग, बाल कलर और चेहरे का फेशियल कराने के नाम पर घर से निकल गया। जब सुबह से दोपहर हो गई और वह नहीं लौटा तो सब चिंतित हो गए। उसे फ़ोन किया गया तो मोबाइल स्विच ऑफ आ रहा था। रात के नौ बज चुके थे। दूल्हे के फरार होने की खबर दुल्हन पक्ष को भी पता चल गई, जिसके बाद दोनों पक्षों के बीच सलाह मशवरा, यानी कि दूल्हा का छोटा भाई को ही दूल्हा बनाया जाए। इस पर दुल्हन भी राजी हो गई। फिर क्या, जैसे सब तय था वैसे शादी हो गई, बस दूल्हा बदल गया। इस मामले पर लड़की पक्ष का कहना है कि अगर दूल्हे को जाना ही था तो तिलक वाले दिन ही चला जाता, बारात के दिन क्यों गया। उधर पिता को बेटे को लेकर बहुत चिंतित थे, तो वहीं उन्होंने पुलिस को मामले की सूचना दी। इसके बाद फरार दूल्हे का मोबाइल सर्विलांस पर लाया गया तो उसकी आखिरी लोकेशन बमरोली रोड दिख रही थी। बताया दूल्हे की मर्जी के बिना शादी तय हुई थी, जिस वजह से वो खुश नहीं था। उन्होंने कहा कि पुलिस को लड़के के घर वालों की तरफ से कोई लिखित शिकायत नहीं मिली है। अभी तक तो लड़की ही नकार रही थी कि मुझे शादी नहीं करनी, लेकिन अब तो लड़के भी आ गए हैं। लड़के को भी अब पसंद नहीं कि उसके मनपसंद लड़की से शादी ना कराने की वजह से वो लड़का तो चला ही गया घर छोड़ के, लेकिन एक सबक दे गया कि अगर मनपसंद लड़की ना मिले तो वो कुछ भी कर सकता है। तो ऐसे ही आप भी अगर अपने बेटे की शादी कराएं तो एक बार जान लें कि वो किसी से प्रेम तो नहीं कर बैठे हैं। अगर ऐसा है तो कहीं वो भी बहाना बनाकर कहीं चला ना जाए। तो हमारे वीडियो और खबरों के साथ ऐसे ही बने रहें। नमस्कार।